जय हिंद everyone, welcome to this session of CDS 1 2025। अगर आप अपनी प्रेपरेशन CDS 1 2025 के लिए कर रहे हैं तो आप बिल्कुल सही जगह पर आए हैं और आज का आपका ये इंग्लिश का क्लास बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक पे होने वाली है। जैसे कि आप सभी बच्चों को दिख रहा होगा कि हमारे सामने हमारा आज की क्लास का टॉपिक है वो है prepositions. But before I begin your class for today, आपको एक बहुत इंपॉर्टेंट बात जो मुझे ऑब्वियसली बतानी चाहिए कि आपका इंग्लिश का एग्जाम आपके लिए कितना इंपॉर्टेंट या कितना महत्व रखता है, ये सभी बच्चों को पता होना चाहिए। सो बेसिकली इंग्लिश का पेपर क्योंकि फुल फ्लेज्ड एक अलग स्टैंड अलोन पेपर होता है जिसमें कि 120 सवाल आते हैं, तो आपको भी समझ में आ गया होगा कि आपके लिए इंग्लिश पढ़ना कितना ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है, राइट। एंड इंग्लिश को भी फिर हम कह सकते हैं बहुत डिफरेंट डिफरेंट पार्ट्स में डिवाइड किया गया है। कुछ पोर्शन आपकी वोकैबुलरी का रखा गया है, कुछ पोर्शन आपका रीडिंग सेक्शन का रखा गया है, कुछ पोर्शन आपका ग्रामर का रखा गया है और फिर कुछ पोर्शन आपका मिसलेनियस टॉपिक्स के रिगार्डिंग रखा जाता है। सो that means overall आपके ये जो 120 क्वेश्चंस का सेटअप होता है, इसको हमें धीरे धीरे डिफरेंट डिफरेंट पार्ट्स को जो है पढ़ना पड़ेगा ताकि हम वो 120 क्वेश्चंस अपने बहुत ईजिली जो है अटेम्प्ट कर पाएँ। तो आज की क्लास के लिए जो सबसे पहला टॉपिक मैंने आपके लिए उठाया है वो आपके ग्रामर पोर्शन में से है और ग्रामर पोर्शन में से वो एक ऐसा टॉपिक है जो ना केवल आपको डिफरेंट डिफरेंट मल्टीपल क्वेश्चंस में देखने को मिलेगा, but as a stand alone topic, यानी कि अगर आप कहें कि ग्रामर में स्पेसिफिकली अगर अलग से कोई एक टॉपिक पूछा जा सकता है तो वो अक्सर ये टॉपिक यानी कि प्रेपोजिशंस होता है। तो आप सभी के लिए आज की ये क्लास बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत इंटरेस्टिंग और बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार होने वाली है। But before I begin let me just tell you something कि प्रेपोजिशंस बेसिकली होते क्या हैं। आम भाषा में हम लोग या हिंदी में प्रेपोजिशंस को क्या कह सकते हैं? हिंदी में अक्सर आप इसको कारक भी कह सकते हैं या इंग्लिश में they are called the words that clearly define the position or the relationship of a word with another word, है ना। प्रेपोजिशंस को अगर आप ब्रेक ही कर लो, ये अपने आप में दो वर्ड्स बन जाता है, pre plus the position. That means अपने आप में ये एक ऐसा वर्ड है जो आप किसी भी वर्ड की पोजीशन उस सेंटेंस में क्या है, उस सेंटेंस में वो क्या काम करने की कोशिश कर रहा है, क्या एक्सप्लेन करने की कोशिश कर रहा है, उसका रिलेशनशिप, वो सभी बातें हमारे को किन वर्ड से पता चलती है, with prepositions. So first and foremost हमें प्रेपोजिशंस की डेफिनेशन पता होना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। So as you can see on the board, prepositions Are words or group of words used to link nouns, pronouns, phrases to the other parts of the sentence. So basically जो noun, pronoun या जो भी फ्रेज होता है, नाउन फ्रेज होता है, बेसिकली हमारा जो सब्जेक्ट अक्सर होता है उसका बाकी जो सेंटेंस के साथ रिलेशनशिप है उसको डिफाइन करने के लिए हमें कई बार किन वर्ड्स की हेल्प लेनी पड़ती है, ऑफ प्रेपोजिशंस। लेकिन ये तो बुकिश या डिक्शनरी की आप कह लो डेफिनेशन हो गई, राइट। इसका हमारे को एग्जाम में क्या यूज, हमें तो मैम सीधा क्वेश्चंस आएँगे, एमसी की फॉर्म में आएँगे, हमें तो वहाँ पर आइडेंटिफाई करना आना चाहिए कि वहाँ पर कौन सी और किस प्रकार की प्रेपोजिशन लगना जरूरी है। तो आज की क्लास में हम यही चीजें डिस्कस करने वाले हैं, राइट। बट पहले let me test you on some of the questions. Let us see कि बेसिकली अगर आपके पास क्वेश्चंस आते हैं वो किस प्रकार के आते हैं, और आज की क्लास शुरू होने से पहले आप किस लेवल तक जो है प्रेपोजिशंस को समझते हैं या किस लेवल तक आप इजीली जो है क्वेश्चंस को सॉल्व कर पाते हैं। तो I have given few questions, let us start and see कि क्या आप उन क्वेश्चंस का करेक्ट आंसर दे पाते हैं, और अगर नहीं दे पाते हैं then ऑब्वियसली हमारे को ये सेशन जैसे जैसे धीरे धीरे आगे बढ़ेगा और भी ज्यादा क्लैरिटी होती रहेगी, राइट। सो फर्स्ट जो हमारा क्वेश्चन है आपके सामने, it is good sense prevailed upon him at last and he arrived dash this conclusion. So basically जो आपकी प्रेपोजिशंस होते हैं वो in the form of fill-ups, right, ऐसे भी पूछ लिए जाते हैं, या अक्सर एरर स्पॉटिंग का एक टॉपिक होता है जिसमें आपको सेंटेंसेस को एक डिफरेंट डिफरेंट पार्ट्स में ब्रेक किया होता है और आपको आइडेंटिफाई करना होता है कि आपके वहाँ पर कौन सा एरर है, या सेंटेंस इंप्रूवमेंट में भी अक्सर ग्रामर बेस्ड क्वेश्चंस आ जाते हैं। सो, आपके पास ये चार ऑप्शंस हैं, प्लीज ट्राई टू आइडेंटिफाई कि क्या लगता है क्या इस क्वेश्चन का आंसर हो सकता है। I will give you about 10 to 15 seconds to actually, uh, tell me कि आपका आंसर क्या है, राइट। ओके, I think आप सभी ने अपना आंसर पिक कर लिया होगा, और अगर नहीं भी पिक किया तो लेट मी टेल यू आपका यहाँ पर आंसर होना चाहिए था option number A which is at, right. अब इसकी एक्सप्लेनेशन क्या है, इसकी एक्सप्लेनेशन के पीछे का रीजन क्या है, ये हम धीरे-धीरे अपनी क्लास के अंदर समझेंगे, राइट। तो बेसिकली यहाँ पर हम एक फिक्स्ड पोजीशन के बारे में बात कर रहे हैं, फिक्स्ड प्लेस के बारे में बात कर रहे हैं, तो हमें एक फिक्स्ड प्रेपोजिशन की भी जरूरत होगी, जो कि यहाँ पर हमारे पास कौन सी प्रेपोजिशन दिख रही है, वो है एट, राइट। अब पहले क्वेश्चन में चलो मान लिया नहीं भी समझ में आया, एक और क्वेश्चन अटेम्प्ट कर लेते हैं।
आपके पास जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो क्या है? I have been informed that the two brothers have fallen dash. Okay ji, another 15 seconds to solve this question कि आपको क्या लगता है कि यहाँ पर इस ब्लैंक में कौन सी ऐसी प्रेपोजिशन है जो आप फिल कर देंगे तो ये सेंटेंस बिल्कुल एब्सोल्युटली ग्रामेटिकली ठीक हो जाएगा। चलिए, if you are able to identify it very good, but अगर आप नहीं आइडेंटिफाई कर पाए तो लेट मी हेल्प यू। हमारे पास जो आंसर इसका आना चाहिए था वो आंसर आना चाहिए था option number D, that is fallen out. Now you will say what is this fallen out mean? यहाँ पर ये fallen out basically as such मैं अगर देखूं तो शायद कुछ सेंस नहीं बना रहा, लेकिन एक्चुअल में this fallen out is a part of a phrasal preposition. Now what are phrasal prepositions? है ना, ये सवाल भी अब आपके मन में आ रहा होगा कि now what are phrasal prepositions, ये हमें कैसे पता चलेगा? तो बिल्कुल पता चलेगा धीरे-धीरे आपकी क्लासेस में आपको बहुत सारी चीजें बा-, अ, प्रेपोजिशंस के बारे में पता चलेंगी। सो now अगर मैं आपको बोलूं ये जो फ्रेज है, फ्रेजल प्रेपोजिशन है fallen out, it means that the two people, यहाँ पे ये जो दो ब्रदर्स हैं जिनके बारे में बात हो रही है, इन दोनों ब्रदर्स को जो है आपस में लड़ाई झगड़ा हो गया है और वो दोनों अलग-अलग हो गए हैं। उसको अगर मुझे एक वर्ड में डिफाइन करना है तो I can use this phrasal preposition which means fallen out, या this basically means that the two brothers are no longer together. ठीक है जी, तो now yet another type of preposition which you are going to learn through this class is phrasal preposition. चलिए जी, एक और क्वेश्चन सॉल्व कर लेते हैं। You are really very popular dash your friends. हाँ जी, please try to attempt this question and tell me कि आपके हिसाब से यहाँ पर क्या आंसर हो सकता है। Okay, let us discuss. अब बहुत सारे ऐसे, अ, एस्पिरेंट्स होंगे जिनको ये लग रहा होगा कि आंसर लगभग लगभग सा मुझे समझ में आ रहा है कि या तो ए होना चाहिए या तो बी होना चाहिए, but I am not sure.
बिकॉज एक थोड़ा सा स्लाइट सा मेरे मन में कंफ्यूजन है कि यहाँ पर मुझे अमंग यूज करना चाहिए था या मुझे बिटवीन यूज करना चाहिए था। So yes, there are multiple confusions, there are multiple things जो आपको लगता है कि यार ये ठीक है, लेकिन एक्चुअल में ग्रामर के हिसाब से वो ठीक नहीं होता। और वो छोटी-छोटी कंफ्यूजन्स जो हैं वही तो हमारे को जो है एग्जाम में जाकर दिक्कत देती हैं। तो if you have picked up option number A then you are absolutely right. But अगर आपके मन में थोड़ा सा भी डाउट था और आपने ऑप्शन नंबर बी को चूज कर लिया तो then that doubt will lead to wrong answer. आपका जो आंसर बिटवीन है वो नहीं आएगा। अब ये अमंग और बिटवीन में क्या डिफरेंस है, किसको हम कहाँ यूज कर सकते हैं, ये हमें कैसे पता चलेगा? बिल्कुल पता चलेगा, इस क्लास में ही पता चलेगा, राइट। इसीलिए तो मैंने ये क्वेश्चंस आपको पहले दिए हैं, so that I am able to know कि whether you are able to identify कि क्या प्रेपोजिशन या कौन सा वाला वर्ड ऐसा है जो यहाँ पर फिट बैठता है। So among and between and ऐसे बहुत सारी छोटी-छोटी प्रेपोजिशंस होती हैं, in and into, above and over, ये सारी के सारे बहुत माइनर वर्ड्स होते हैं, हम लोग बचपन से पढ़ते आते हैं, लेकिन हमें इनकी करेक्ट यूसेज ही नहीं पता होती। और अगर हमें ये करेक्ट यूसेज पता चल जाएगी तो फिर तो हमारे एग्जाम में हमारे को कोई एग्जाम क्लियर करने से रोक ही नहीं सकता, राइट। चलिए फिर इसी बात पे very quickly please attempt one more question. मैं शुरू में आपके लिए सिर्फ चार या पाँच क्वेश्चंस लाई हूं, लेकिन इन चार या पाँच क्वेश्चंस में से में ही आप खुद भी अपने आप को एनालाइज कर पाएँगे और मुझे भी पता चल जाता है कि आपको किस लेवल से हमें बिगिन करवाना है, राइट। ओके, चलिए जी, he is quite infatuated dash her, ठीक है जी। अब एक चीज और आपने बहुत ध्यान रखनी है कि जब भी आपको फिलअप्स वाले क्वेश्चन आते हैं तो फिलअप से पहले वाला वर्ड और फिलअप के बाद आने वाला वर्ड आपके लिए जो है बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है। वही जो है आपका ब्लैंक में क्या आएगा उसको डिसाइड करते हैं। तो आई थिंक आपने अब तक अपना आंसर डिसाइड कर लिया होगा, चूज कर लिया होगा। एंड फॉर ऑल दोज जिनको इनफैचुएटेड से थोड़ी दिक्कत हो रही होगी, इनफैचुएटेड वर्ड का शायद मतलब नहीं समझ आ रहा होगा, सो इनफैचुएटेड बेसिकली मीन्स कि आप किसी को लाइक करते हो, ठीक है, you are always infatuated with something. So आपके पास जो आंसर आना चाहिए था वो ऑप्शन नंबर सी जो है आना चाहिए था, राइट? क्लियर है जी ये बात? अगर यहाँ तक बात समझ में आ गई, कुछ वर्ड्स ऐसे होते हैं जिनके साथ स्पेसिफिक या फिक्स्ड प्रेपोजिशंस ही लगती हैं, ऐसे कौन से वर्ड्स होते हैं या ऐसी कौन सी चीजें होती हैं जिनके साथ हमें ये वर्ड्स याद रखने पड़ेंगे, वो भी हम अपनी क्लासेस में ही सीखने वाले हैं, राइट? चलिए जी, फिर आज का अपना फाइनल क्वेश्चन अटेम्प्ट करिए and then we will begin on what are prepositions, what are the types of prepositions, what are the common mistakes that we make regarding prepositions, या कॉमन जो हमारे को डिफरेंसेस समझ में नहीं आते, वो सभी चीजें आज की हम अपनी इस क्लास के अंदर कवर करने की कोशिश करेंगे। Okay ji, if that is done very quickly, uh, the lady always takes pride dash her beauty. ठीक है जी, अब आपके पास ब्लैंक से पहले वर्ड आया है प्राइड। प्राइड का मतलब होता है अहंकार, ठीक है जी। प्राउड का मतलब तो किसी चीज पर गर्व होना होता है, लेकिन जब वही प्राउड प्राइड बन जाता है तो वो प्राइड कहीं ना कहीं एक अहंकार, एक सेल्फ इंपॉर्टेंस के साथ रिगार्ड कर दिया जाता है या उसको रिलेट कर दिया जाता है। तो याद रखना, प्राउड और प्राइड इवन दो दोनों ही बहुत सिमिलर वर्ड्स हैं, दोनों ही बहुत सेम वर्ड्स या उनका रूट ओरिजिन बिल्कुल सेम है, लेकिन दोनों की प्रेपोजिशन बिल्कुल डिफरेंट होती है। और हमेशा हम क्या कहते हैं, I am proud of my country, लेकिन जब वो ही प्राउड प्राइड बन जाता है तो प्राइड के साथ जो लगने वाली प्रेपोजिशन होती है वो होती है इन, राइट। सो अब अगर आपने इन पाँच में से दो सवालों का जवाब दिया या शायद तीन का भी जवाब दिया तो भी that means you know something या you know a little about prepositions, but इस क्लास के बाद आपको इस टॉपिक पे और भी अच्छी क्लैरिटी जो है मिल जाएगी। So before I begin with what are the types of prepositions, एक बारी दोबारा से प्रेपोजिशंस होती क्या है या प्रेपोजिशंस का यूज क्या होता है एक सेंटेंस के अंदर, तो बेसिकली आपका जो नाउन, जो आपका प्रोनाउन या जो आपके फ्रेजेस होते हैं सेंटेंस के अंदर, उनको बाकी सारे सेंटेंस के साथ कनेक्ट करना या उनके रिलेशनशिप को शो करने वाले जो वर्ड्स होते हैं वो प्रेपोजिशंस होते हैं। So firstly we will begin about the different types of prepositions. अब ये देखो जी, बेसिक थ्योरी है, आपको एग्जाम में नहीं पूछा जाता कि प्रेपोजिशन ऑफ प्लेस कौन सी है, प्रेपोजिशन ऑफ मैनर कौन सा है, preposition of cause and reason कौन सा है, लेकिन of course if you do not know the basics then आगे वाले क्वेश्चंस तो सॉल्व होंगे ही नहीं, right? So very very quickly we will just go through the basics और the different types of prepositions जो आप अपनी डेली लाइफ में इनकाउंटर करते हैं। सो, सबसे पहले आता है preposition of place. Of course जैसा उसका नाम वैसा उसका काम, ठीक है ना। तो बेसिकली अगर आप किसी भी प्लेस से related, right, these preposition define the location और the position of the object और the person. So basically अगर आपने उस सब्जेक्ट की, उस पर्सन की, उस ऑब्जेक्ट की पोजीशन बतानी है, उस सेंटेंस के अंदर शो करना है कि वो कहाँ पर प्लेस्ड है, you will always use the preposition of place. And of course आपको भी पता है प्रेपोजिशंस ऑफ प्लेस में कॉमनली कौन सी कौन सी प्रेपोजिशंस आती हैं। इन आ गई, ऑन आ गई, अंडर आ गई, बिटवीन आ गई, नेक्स्ट टू आ गई, बिसाइड आ गई। बेसिकली कोई भी चीज कहाँ पर पड़ी है, जो कहाँ का सवाल है और जो कहाँ का सवाल का जवाब हमें देती है, वही सारी जो है प्रेपोजिशंस ऑफ प्लेस होती हैं। सो यहाँ पर the cat is in the box, in is the preposition, the book is on the table, the shoes are under the bed, the ball is between the chairs, the park is next to the school. So basically location या पोजीशन की बात हुई तो हमारे पास जो प्रेपोजिशंस आई वो प्लेस की आई। Then moving further, preposition of time, very very important, जो हमारे को अक्सर एग्जाम में पूछ ली जाती हैं वो होती हैं prepositions of time. So again when you are trying to understand कि जो भी एक्शन सब्जेक्ट कर रहा है, जो भी एक्शन सब्जेक्ट कर रहा है तो वो कब कर रहा है, ऐसा सेंटेंस में जब भी मेंशन्ड होगा तो आप कौन सी वाली प्रेपोजिशन यूज करेंगे, using the preposition of time, right. For example you can see at हो गया, ऑन हो गया, इन हो गया, बिफोर हो गया, आफ्टर हो गया। ये सारे वर्ड्स आपको क्लियरली क्या इंडिकेट करते हैं कि ये काम जो किया जा रहा है वो कब किया जा रहा है। Like for example we have a meeting at 3 p.m. Now this 3 p.m. is defining the time कि आपकी जो मीटिंग है या जो मीटिंग का एक्शन होने वाला है वो कितने बजे होने वाला है। So clearly it has to be a specific, it has to be a fixed preposition, और वो प्रेपोजिशन किसकी होगी, preposition of time, right. Moving further, नाउ अब देखो प्रेपोजिशन ऑफ प्लेस में भी ऑन और इन आया, प्रेपोजिशन ऑफ टाइम में भी ऑन और इन आया, है ना। अभी हमने पीछे देखो ऑन और इन करा तो आपने देखा कि जब वो लोकेशन या पोजीशन की बात कर रहे थे तब भी मैंने इन या ऑन लगा दिया। Now please be very careful कि सेंटेंस के बाद या फिलअप के बाद कौन सा वर्ड आया। तो अगर आपको ब्लैंक में पेपर में आया the cat is dash the box, तो obviously now it is talking about the position, क्योंकि बॉक्स कभी टाइम नहीं डिफाइन करेगा। लेकिन सपोज आपको सेंटेंस आ गया I will see you dash Monday, for obvious reasons now you know that Monday is giving you the time duration. Monday is not telling you the position, the place की उसको कहाँ रखना है कहाँ नहीं रखना। So clearly in और on आपके किस हिसाब से आप डिफाइन करेंगे, आप अपने सेंटेंस में जो ब्लैंक के बाद दिया हुआ वर्ड है उसके अकॉर्डिंगली आप अपना इन या ऑन को प्लेस करेंगे। और ये दोनों preposition of time and preposition of place दोनों में इक्वली यूज हो जाते हैं, right. Similarly she was born in the month of May, so obviously now you have a time period कि कब उसकी जो है उसका बर्थ हुआ। सो फॉर ऑब्वियस रीजंस हमारे को यहाँ पर इन लगाना पड़ा, ठीक है जी। And finish your dinner before, uh, finish your homework before dinner, या the concert starts after sunset. All these are indicative of prepositions of time. Moving further, we have the next preposition, that is the preposition of direction. Now देखो ये बहुत सिंपल सिंपल सी बातें हैं, सारी जो प्रेपोजिशंस हैं उनकी डेफिनेशन उनके नाम के हिसाब से ही है, right. So when you are talking about preposition of direction, clearly मुझे पता है कि मुझे या तो मूवमेंट देखनी पड़ेगी या उसकी डायरेक्शन देखनी पड़ेगी, राइट। अब पेपर में आपको जब भी आप सेंटेंस रीड करेंगे एंड वहां पर आप आइडेंटिफाई कर पाएंगे कि किसी चीज की मूवमेंट की बात हो रही है, कोई चीज किसी चीज की तरफ जा रही है, सो आपको वहां पर उसका रिलेशनशिप शो करने के लिए प्रेपोजिशन ऑफ डायरेक्शन को ही यूज करना पड़ेगा। सो फॉर ऑब्वियस रीजन सबसे कॉमन जो आपकी प्रेपोजिशन यूज होती हैं वो होती हैं आपकी टू, फ्रॉम या टूवर्ड्स, राइट। हमेशा आपके एग्जाम में इसका सवाल आता ही आता है। Like for example, I am going dash the store. अरे भाई कहाँ जा रहे हो, किस तरफ जा रहे हो? सो फॉर ऑब्वियसली आपको यहाँ पर ऑप्शन में पिकअप करना पड़ेगा to.
अब आप कहोगे कि मैम टू और टूवर्ड्स भी तो बहुत सिमिलर हैं, दोनों का डिफरेंस क्या है? तो जी बिल्कुल obviously this is a very genuine question कि टू या टूवर्ड्स दोनों ही आपके अगर ऑप्शंस में आ गए तो फिर हम कैसे एलिमिनेट करेंगे, तो इसका सवाल भी हम आगे आने वाली स्लाइड्स में समझेंगे। बट फिलहाल के लिए अगर आपको इतनी बात समझ में आ गई कि अगर कोई सब्जेक्ट या आपका जो मेन ऑब्जेक्ट है, पर्सन है, किसी चीज की तरफ चलता हुआ जा रहा है या मूव कर रहा है for, uh, some reason, you will always use prepositions of direction. And आपके पास अक्सर from, towards, across, over, through ऐसे बहुत कॉमन वर्ड्स जो हम बचपन से सीखते आते हैं, यही वाले वर्ड्स जो हैं आपके प्रेपोजिशन ऑफ डायरेक्शंस में यूज होते हैं। Like the cat is moving towards the door, we walked through the forest, the store is across the street. Now through और अक्रॉस में भी बहुत दिक्कत होती है। अक्सर जो है हमें ये लगता है कि अक्रॉस को हमें कब यूज करना है। अक्रॉस आप तभी यूज करेंगे जब एक पॉइंट से आपने दूसरे पॉइंट तक जाना है और उस दूसरे पॉइंट को तक पहुँचने के लिए आपने बीच में कोई रास्ता है उसको जो है पार करके जाना है, या वो जो बीच में आपका ऑब्स्टिकल या हिंड्रेंस है उसको ओवरकम करके जाना है। ठीक है, तो यहाँ पर आप देख रहे हो स्टोर एक तरफ है, स्ट्रीट बीच में पड़ गई, आप एक साइड हो। अगर आपने उस स्टोर तक जाना है तो now you will not say that I am going to the store, my store is placed where, या मेरी डायरेक्शन क्या है स्टोर की, it is across the street, right. If you are clear till now, यहाँ तक अगर बातें समझ में आई तो फटाफट से एक और टाइप जो है हम कर लें। ठीक है, ये सारी की सारी बातें अभी हो सकता है थोड़ी सी भी आपके मन में रह जाए कि ये कंफ्यूजन है मुझे, बट कोई दिक्कत नहीं, आपकी फर्स्ट क्लास है। धीरे धीरे हम जब इनके क्वेश्चंस प्रैक्टिस करेंगे, जब हम इनकी मोस्ट कॉमन एरर्स को प्रैक्टिस करेंगे या मोस्ट कॉमन कंफ्यूजन्स को पढ़ेंगे अपनी क्लास में, तो ये क्लास आपके लिए बिल्कुल आपके एग्जाम के लिए रामबाण का काम करने वाली है। ठीक है, फिर अब अगला जो हमारा प्रेपोजिशन होता है वो होता है preposition of manner. Now again indicative of how things are being done. ठीक है जी, मैनर होता है काम करने का तरीका। तो बेसिकली अब जो भी मेरा सब्जेक्ट है या जो भी मेरा पर्सन या ऑब्जेक्ट है वो अपने उस एक्शन को अब किस प्रकार कर रहा है वो भी तो मुझे बताना है, और उस रिलेशनशिप को डिफाइन करने के लिए मुझे अब क्या काम में आएगा, preposition of manner. So basically prepositions of manner explain how an action is performed. So basic definition क्या रही कि आपको जब भी कोई एक्शन कैसे परफॉर्म करा गया है उसको डिफाइन करने के लिए आपने रिलेशनशिप के लिए एक वर्ड यूज करना है, वो आप या तो by, with, like, in, without ऐसे कॉमन से वर्ड्स को यूज कर सकते हैं। Like for example, she writes with a pen, वो लिख रही है, ठीक है, वो उसका एक्शन क्या है कि वो लिख रही है, लेकिन अब वो लिख किससे रही है? पेन से लिख रही है। तो जैसे ही मेरे पास इस एक्शन को कंप्लीट करने का एक तरीका आ गया, मुझे जो है मेरा प्रेपोजिशन ऑफ मैनर मिल गया। या for example, the book was written, यहां तक मेरा सेंटेंस बिल्कुल बढ़िया था, लेकिन अब उस सेंटेंस के बाद उन्होंने बोल दिया मार्क ट्वेन। अब मार्क ट्वेन तो एक पर्सन का नाम है, यानी कि अब मुझे इस बुक का रिलेशन किसके साथ दिखाना है? इस ऑथर के साथ या इस राइटर के साथ। तो मुझे ऑब्वियसली बताना पड़ेगा कि किसके द्वारा ये बुक लिखी गई है। So for obvious reasons I will have to pick up a preposition that will tell that the book was written by Mark Twain, right? Similarly, he runs like a cheetah, भागता है, लेकिन कैसे भागता है? How is the action of running being performed? He runs like a cheetah. Clear है ये बात सभी के लिए जी? Moving further, how does she speak? She spoke in a soft voice. How do you eat your pizza? I eat my pizza without cheese. So clearly अगर आप कोई भी एक्शन परफॉर्म कर रहे हैं और उस एक्शन को परफॉर्म करने के लिए आपको बताना है कि हम ये काम कैसे कर रहे हैं, हमारे ये वर्ड्स जो हैं हमारी हेल्प करते हैं। Then clearly another type of preposition that you need to know is the preposition of possession. Now possession का मतलब क्या होता है जी? पोजेशन का मतलब होता है ओनरशिप। आप किस चीज को अपना कह सकते हो, किस चीज के ऊपर अपना हक दिखा सकते हो या अपनी ओनरशिप दिखा सकते हो, राइट? सो अब आपके पास यहाँ पर जब भी possession of, uh, preposition of possession आएगा तो आपके पास जो सबसे कॉमन आती है बच्चे, वो आती है हमारे पास ये प्रेपोजिशन ऑफ, ठीक है, सिंगल एफ वाला ऑफ। देखो ऑफ और ऑफ दो, दोनों ही ऑफ होते हैं, लेकिन अब इन दोनों की यूसेज जो है वो बिल्कुल डिफरेंट होती है, ठीक है। आपका ये वाला ऑफ ओनरशिप कभी भी नहीं दिखाएगा। ओ डबल एफ वाला ऑफ अगर आपको ऑप्शंस में दिखता है और ओनरशिप की बात है तो आंख बंद करके उस ऑप्शन को आपने जो है एलिमिनेट करना है। डन है ये बात। तो फटाफट से हम देख लेते हैं कि जब भी ओनरशिप की बात हो रही है, जैसे कि the tell, tell किसकी है? डॉग की। तो अब ये टेल ओनरशिप कौन है उसकी या पोजेशन किसकी है? डॉग की है। तो मेरा बीच में आंसर निकल कर आया ऑफ। या फिर आप ऐसे मल्टीपल और एग्जाम्पल्स दे सकते हैं जिसमें आप ऑफ से जो है, अ, ओनरशिप को शो दे, अ, शो कर सकते हैं। Like this shirt is made of cotton, तो बेसिकली कॉटन की ही जो है ओरिजिन था या ओनरशिप था जिसके द्वारा आगे जो है ये शर्ट बनाई गई। या अक्सर नॉट वेरी कॉमन, लेकिन आपके एग्जाम में कई बार ये अपोस्ट्रोफी एस को भी काउंट कर लिया जाता है in the form of preposition. तो यहाँ पर ये देखो कार्स इंजन, किसका इंजन? अगर मैं इसको आम भाषा में या ऑफ के साथ लिखना चाहती तो मेरे को इसको क्या करना पड़ता, नाउन ऑफ नाउन के फॉर्म में करना पड़ता, इंजन ऑफ द कार। ठीक है, आपके एग्जाम में ये पूछते हैं नाउन ऑफ नाउन वाला कॉन्सेप्ट। सो अगर या तो आप उसको अपोस्ट्रोफी एस में लगाओगे कि कार्स इंजन, तो कार के साथ अपोस्ट्रोफी एस लगा दिया, या अगर इसको एक दूसरे वे में मुझे प्रेजेंट करना होता, पोजेशन दिखाना होता, तो फिर मैं ऑफ वाला भी यूज कर सकती थी और वो बन जाता engine of the car, right. So apostrophe S भी किसी का काम करता है, ऑफ का ही काम करता है, बट एक शॉर्टेंड वर्जन में। ठीक है जी। देन ऑब्वियसली बिलोंगिंग वर्ड आ जाए, ओन्ड वर्ड आ जाए, पोजेस्ड वर्ड आ जाए, ये तो वर्ड सेल्फ एक्सप्लेनेटरी हैं, इनको तो एक्सप्लेन करने की ज़रूरत ही नहीं है, आपको खुद ही समझ में आ जाएगा कि ये अपने आप में किसी ना किसी चीज़ की ओनरशिप को शो कर रहे हैं। सो बिलोंगिंग, ओनर, पोजेशन, आप इन सभी वर्ड्स को यूज कर सकते हो जब आपने किसी की हक की बात करनी है या किसी की टाइटलमेंट, एंटाइटलमेंट की बात करनी है, right. Then moving further we have the prepositions of agent. Now ये बड़ी ही इंपॉर्टेंट प्रेपोजिशन है, ये अक्सर एग्जाम में बच्चों को कंफ्यूज कर देती है। Now preposition of agent basically हमेशा आपकी डूअर के लिए यूज होती है। ठीक है, ये बात आप समझिएगा कि हमारे पास प्रेपोजिशन ऑफ मैनर भी थी कि किसके द्वारा या किस प्रकार से वो काम किया गया है, उसी की ही एक एक्सटेंशन कह लीजिए या थोड़ा सा स्लाइटली डिफरेंट रखने के लिए जो एक और प्रेपोजिशन आती है वो प्रेपोजिशन ऑफ एजेंट आती है। एजेंट माने काम किसने किया, तो हमेशा इसके अंदर आपके पास ब्लैंक के बाद doer of the action mentioned होता है। जैसे कि for example you can see on the board the book was written by the author. ये भाई आपका जैसे ही ऑथर मेंशन कर दिया आपको समझ में आ गया कि भाई मेरे पास डूअर आ गया और डूअर के आते ही मुझे जो है उसके साथ प्रेपोजिशन ऑफ एजेंट लगाना पड़ेगा, राइट। या the painting was created with a brush. तो अब अगेन आपके पास ब्रश से ही वो पेंटिंग बनी, राइट? और ब्रश से ही अगर वो पेंटिंग बनी तो मेन जो एजेंट है या मेन जो डूअर है उस एक्शन में वो कौन है? वो वो ब्रश है। नाउ ये बाय और विथ का भी डिफरेंस आपको छोटा सा एक डिफरेंस होता है। बाय अक्सर हम लोग थिंग्स के लिए यूज, बाय अक्सर हम लोग पर्सन्स के लिए यूज करते हैं और विथ हम अक्सर थिंग्स के लिए यूज करते हैं, इंस्ट्रूमेंट्स के लिए यूज करते हैं, ठीक है। लाइक फॉर एग्जाम्पल अभी मैं एक छोटा सा एग्जाम्पल बोर्ड पे लिखती हूँ, ठीक है। The apple was cut dash my mother, ठीक है जी। और इसी के नीचे मैं एक और सेंटेंस लिखती हूँ, द एप्पल वॉज कट, ठीक है, डैश अ नाइफ, राइट। आपको ये दो सेंटेंसेस दिख रहे होंगे, the apple was cut dash my mother, the apple was cut dash a knife. Now अब आपको जो ये बाय और विथ का मैं डिफरेंस समझाने की कोशिश कर रही थी वो आपको इस एग्जाम्पल से और बेटर तरीके से समझ में आएगा कि जब हमारे पास ब्लैंक के बाद डूअर ऑफ द एक्शन एक पर्सन है तो आप क्या बोलोगे, the apple was cut by my mother, ठीक है। अब यहाँ पर मेरा जो डूअर है या जो मेरा एजेंट है वो कौन है, एक पर्सन है। लेकिन जब वही चीज एक इंस्ट्रूमेंट बन जाएगी, वही चीज जो है आपका एक ऐसा नॉन लिविंग थिंग बन जाएगा, तो then ऑटोमेटिकली आपको किसकी हेल्प लेनी पड़ती है, with the word with. So the apple was cut with a knife. So I hope आपको अब ये बाय और विथ का डिफरेंस जो है वो और क्लियर हो जाएगा और आपके एग्जाम में या आपके जब प्रैक्टिस क्वेश्चंस होंगे तो आप इजीली आइडेंटिफाई कर पाओगे कि कहाँ पर आपने कौन से एजेंट वाली प्रेपोजिशन को लगाना है, ठीक है जी। एंड then ऑफ कोर्स एक और बहुत इंपॉर्टेंट होता है थ्रू। थ्रू, अब यहाँ पर एक तो थ्रू हमने कहाँ यूज किया था, जब हम थ्रू किसके लिए यूज कर रहे थे कि पोजीशन क्या है, like, uh, he walked through the forest, right. अब यहाँ पर अगर आपके किसी एक्शन की कंप्लीशन हो रही है तो वो एक्शन की कंप्लीशन अगर दूसरे एक्शन के थ्रू हो रही है या दूसरे एक्शन के बदौलत हो रही है तो ऑटोमेटिकली मेरा जो प्रेपोजिशन या जो वर्ड लग जाएगा वो लग जाएगा आपका through. Is that clear for everybody जी? अगर यहाँ तक बातें समझ में आई हैं तो बहुत बढ़िया तरीके से हम लोग जो है अपने अगले पार्ट पर मूव ऑन कर सकते हैं।
ठीक है, चलिए जी, next you have in line principle of cause and reason. Now principle of cause and reason, of course आपके सामने क्लियर है कि आपको या तो एक कॉज ढूंढना पड़ेगा या फिर आपको एक रीजन बनाना, रीजन बताना पड़ेगा कि वो क्यों है। ठीक है, तो आपके पास these explain the cause और the reason behind an action. तो फॉर ऑब्वियस रीजंस यहाँ पर एक ये because of तो पक्का होगी, क्योंकि because का मतलब ही होता है इस कारणवश ये काम जो है वो किया गया है। या फिर एक और बड़ी अच्छी और बड़ी इंपॉर्टेंट सी प्रेपोजिशन होती है, वो होती है ड्यू टू। ड्यू टू का मतलब अगेन हिंदी में अगर मैं बोलूं कि किस कारणवश या इसकी वजह से ये काम हुआ है, तो ऑटोमेटिकली आपका जो है ये ड्यू टू वर्ड भी वहां पर जस्टिफाई हो जाता है। या तीसरा यहाँ पर आपके सामने जो दिख रहा होगा वो है owing to. Owing to is different than ownership. देखो ओनरशिप और ओइंग दोनों में रूट वर्ड जो है वो ओन है, वो अपने आप में किसी चीज की वजह या किसी चीज का बेसिक you know कारण बता रहा है। लेकिन ओनरशिप और ओइंग बहुत डिफरेंट डिफरेंट वर्ड्स हैं। ओइंग का मतलब होता है कि आप किस कारण वो काम कर रहे हैं। लाइक like आप अगर सेंटेंसेस अपने जो हैं, एग्जाम्पल्स जो हैं वो रीड करेंगे तो आप देख पा रहे होंगे कि the flight was delayed because of bad weather. Now ये because of जो है अगेन आपका यहाँ पर क्या काम कर रहा है, it is acting as the preposition कि फ्लाइट डिले हुई, राइट, फ्लाइट डिले हुई, ये मेरा मेन फ्रेज था या ये जो मेन पार्ट था मेरे सेंटेंस का। बाकी रिमेनिंग पार्ट क्या था, बैड वेदर। अब इन दोनों को जोड़ने के लिए मुझे बताना पड़ा कि किस कारण जो है वो मेरी फ्लाइट डिले हुई। तो that means automatically I will use, I will have to use the principle of preposition of cause and reason. Similarly बाकी, बाकी दो एग्जाम्पल्स भी आप रीड कर सकते हैं। The cancellation was due to the technical issues. Cancellation हुई, ठीक है, मेन जो मेरा प्रिंसिपल एक्शन था उस पूरे सेंटेंस में वो क्या था, cancellation. Now why that cancellation happened, it happened because of या it happened due to, either of the two. देखो अब वहां पर आप ये कहोगे कि मैम आप, आपने यहाँ पे ड्यू टू लगा दिया, लेकिन यहाँ पे because of भी तो आ सकता था। हाँ जी बिल्कुल आ सकता था। आपको एग्जाम में चार ऑप्शंस आते हैं और ऐसा नहीं होगा कि दोनों को इकट्ठा डाल देंगे। जो दो सिमिलर मीनिंग के वर्ड्स होते हैं वो दोनों अगर सेम आंसर दे रहे हैं तो ऐसा आपके, आपके एग्जाम में आता ही नहीं है। तो यहाँ पर चाहे आप because of लिखो, because of technical issues, या आप ड्यू टू टेक्निकल इश्यूज लिखो, दोनों एब्सोल्युटली करेक्ट है।
आपको वहाँ पर अपने ऑप्शंस के हिसाब से अपना आंसर मार्क करना है। बट ऑब्वियसली मुझे आपको पढ़ाना है तो मुझे आपको सब कुछ बेसिक से बिल्कुल स्टार्टिंग से जो है पढ़ाना पड़ेगा। यहाँ तक बात हो गई थी, डन है ये बात। अगर क्लियर है तो फटाफट से हम अगला एग्जाम्पल भी एक बार फटाफट से रीड कर लेते हैं। The match was postponed owing to rain. Now this match was postponed क्यों भाई? क्योंकि सडनली जो है बारिश होने लगी। क्लियर है? तो कॉज रीजन में अक्सर तो तुम्हारे को ड्यू टू आएगा या बिकॉज ऑफ आएगा, इसके अलावा ज्यादातर पेपर में नहीं आता। या फिर एक और आता है इन स्पाइट ऑफ, या फिर आता है डिस्पाइट। ठीक है, तो ये थोड़ा सा डिफरेंट कॉन्सेप्ट आएगा, बट वो हम आगे आगे चलकर भी पढ़ लेंगे। देन, uh, आई थिंक, uh, आपकी नेक्स्ट जो आती है वो आती है prepositions of condition. Now yes, very very important concept होता है आपका कंडीशनल्स का। ठीक है, कंडीशनल्स अपने आप में एक बहुत अच्छा और एक बहुत कंप्लीट टॉपिक बनता है आपका ग्रामर का, और कंडीशनल सेंटेंसेस का एक फॉर्मेट होता है। ठीक है, और उस फॉर्मेट में सबसे ज्यादा जो यूज की जाती हैं वो क्या यूज की जाती हैं? प्रेपोजिशंस ऑफ कंडीशंस। ठीक है, और डायरेक्ट क्वेश्चंस आपको एग्जाम में आते हैं। सो देख लीजिए आप, ऐसा नहीं है कि इंग्लिश में सब कुछ अलग-अलग है, नहीं, बिल्कुल ऐसा नहीं है। इंग्लिश इज वोवन टुगेदर। आप इंग्लिश का एक पार्ट अगर पढ़ेंगे तो वो दूसरे पार्ट में रिफ्लेक्ट होगा ही होगा। ठीक है, तो अगर आप यहाँ पर प्रेपोजिशंस पढ़ के जा रहे हैं, आप प्रेपोजिशंस को अच्छे से समझ के जा रहे हैं, तो जब हम अपने कंडीशनल्स का कॉन्सेप्ट करते हैं तो हमारे जो कंडीशनल्स का कॉन्सेप्ट हो जाएगा वो भी आपके लिए बहुत ज़्यादा इजी हो जाएगा। So prepositions of condition, as you can see, if, unless, provided. Usually जो आपके एग्जाम के लिए, जो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट प्रेपोजिशंस होती हैं फॉर प्रेपोजिशंस ऑफ कंडीशन, वो होती हैं if, unless and provided. And they will always give you the condition और the circumstance necessary for that action to take place. ठीक है, वो एक किस्म की आप चीज उस चीज पर रोक लगा देंगे कि अगर ऐसा नहीं हुआ तो मेरा एक्शन कंप्लीट नहीं हो सकता, और अगर मेरा एक्शन कंप्लीट नहीं हुआ तो ऑटोमेटिकली मेरा सेंटेंस जो है वो इनकम्प्लीट रह जाएगा, है ना। आपको भी पता है कि जो एक्शन होता है या जो वर्ब होता है वही जो है हमारे पूरे सेंटेंस की बैकबोन होता है, और अगर वो नहीं है वहां पर, अगर वो किसी भी कारण कंप्लीट नहीं हो पा रहा है तो ऑटोमेटिकली मेरा सेंटेंस ग्रामेटिकली वीक हो जाता है।
तो if, uh, I will go to the party if you come. Now this is again a condition that is put forward कि अगर तुम आए तो ही जो है मैं पार्टी में जाऊंगा या जाऊंगी। So I will come to the party only if you come. Second, you can say unless you finish your homework you can't go out. दो एक्शंस हैं, ठीक है, एक है कंप्लीशन ऑफ होमवर्क और एक है, uh, टू गो आउट। तो अब उसके लिए जब मुझे कंडीशन प्रोवाइड करनी है तो मैंने सेंटेंस के बिल्कुल बिगिनिंग में ही प्रेपोजिशन को लगा दिया। देखो ये मत सोचना कि प्रेपोजिशन शुरू में नहीं लग सकता, प्रेपोजिशन क्योंकि रिलेशनशिप दिखा रहा है दो चीजों का तो हमेशा उसको बीच में कहीं पे सेंटेंस में आना है। ऐसा भी हो सकता है कि आपकी प्रेपोजिशन बिल्कुल स्टार्टिंग में लग जाए और अक्सर प्रेपोजिशन ऑफ कंडीशंस बिगिनिंग में ही लगती हैं। सो, अगर आपकी बिगिनिंग में ही आपने अनलेस लगा दिया तो now this is acting as the preposition of condition, right? So unless you finish your work you can not go out. Similarly हमारे पास देखो जी provided, you can borrow my car provided you return it by 7 PM, कि भाई you can take my car. That is one part of my sentence. Now main part क्या है, that you can borrow it. But अब मुझे एक कंडीशन लगानी है कि भाई एक ऐसी चीज है कि 7 बजे तक अगर तो आ गई मेरी गाड़ी वापस तभी I will give you that car, otherwise I will not give you. So therefore again इन दोनों ही क्लॉजेस को, इन दोनों ही फ्रेजेस को ज्वाइन जो कर रहा है वो आपका कौन सा वाला पार्ट कर रहा है, आपका यहाँ पर अनलेस, ठीक है। और देखो बहुत सारे बच्चों की ना ये कंफ्यूजन भी हो सकती है कि मैम फिर कंजंक्शंस का क्या काम, अगर आप कह रहे हो कि प्रेपोजिशन भी दोनों को ज्वाइन कर रहा है, दोनों का कनेक्शन दिखा रहा है, तो फिर जो कंजंक्शंस होते हैं उनका क्या काम होता है, कंजंक्शंस भी तो ज्वाइनिंग वर्ड्स होते हैं। हाँ जी बिल्कुल होते हैं, लेकिन वो चीज़ें आपको कब डिस्कस करेंगे हम आगे आने वाली क्लासेस में, जब हम पार्ट्स ऑफ स्पीच करेंगे, क्योंकि देखो prepositions are also considered as part of your speech. Preposition आपका एक बहुत इंपॉर्टेंट बनता है पार्ट। और अगेन मैं मैंने आपको स्टार्टिंग लेक्चर के, लेक्चर की स्टार्टिंग में भी ये बात बोली थी कि प्रेपोजिशन एक ऐसा टॉपिक है जो ना केवल पार्ट्स ऑफ स्पीच में आपको आएगा, क्योंकि पार्ट्स ऑफ स्पीच के बारे में या वर्ड क्लासेस का टॉपिक आपको एग्जाम में आता है, एरर स्पॉटिंग में आता है, लेकिन कई बार ये stand alone topic as in the form of fill-ups या आप दूसरे फॉर्मेट में सेंटेंस इंप्रूवमेंट के फॉर्मेट में भी इस टॉपिक को देखने को, अ, you know आपको मिल सकता है। तो ये बहुत एसेंशियल और एक मैंडेटरी टॉपिक हो जाता है, राइट।
Then I think we move on to the compound prepositions. Now compound prepositions are again suggesting their own meaning. Compound prepositions are formed by combining prepositions with nouns, adjectives and adverbs. ठीक है जी, अभी तक तो हमने सिंगल वर्ड वाली प्रेपोजिशंस करी थी, in, out, under, across, between, along, right, owing to, because of, इनको हम सिंगल ही कंसिडर कर रहे थे, है ना। लेकिन अब कंपाउंड प्रेपोजिशन का मतलब क्या हुआ कि एक सिंगल वर्ड वहां पर नहीं आएगा, वहां पर वो एक नाउन के साथ, वहां पर वो एक एडजेक्टिव के साथ, वहां पर वो एक एडवर्ब के साथ कंबाइन हो जाएगी, और जब तक वो कंबाइन नहीं होंगे उनका स्टैंड अलोन कोई भी मतलब नहीं आता। जैसे ये देखो, according to, according to, to अभी तक मैंने पढ़ा था, किसमें पढ़ा था? प्रेपोजिशन ऑफ डायरेक्शन में, लेकिन now it is coming along according, तो यहां पर ये अकॉर्डिंग टू क्या बन गया? एक कंपाउंड प्रेपोजिशन बन गया। अभी because of, in spite of, इनको हम लोग कंपाउंड प्रेपोजिशंस मानते हैं, राइट। सो अगर दो वर्ड्स कंबाइन होके या एक प्रेपोजिशन अपने आप में स्टैंड अलोन होकर ना होकर किसी और वर्ड के साथ, किसी एडवर्ब के साथ आ गई, किसी नाउन या एडजेक्टिव के साथ आ गई, तो उन्हें हम कंपाउंड प्रेपोजिशंस लेते हैं। लेकिन अब आपके एग्जाम में कंपाउंड प्रेपोजिशंस को ऐसे नहीं पूछा जाता, कंपाउंड प्रेपोजिशंस का भी एक स्टेप और फॉरवर्ड ले लिया जाता है और उनको फिर क्या कह देते हैं, फ्रेजल वर्ब्स या फ्रेजल प्रेपोजिशंस। यहां तक बात क्लियर है? अगर तो नाउन के साथ आई, एडजेक्टिव के साथ आई, एडवर्ब के साथ आई, तब तक तो वो कंपाउंड प्रेपोजिशन है, ठीक है। जैसे आपके सामने है अकॉर्डिंग टू हो गया, because of हो गया, इन स्पाइट ऑफ हो गया, राइट। इस सभी में जो है आपकी एक प्रेपोजिशन है, ऑफ है, टू है, और उनसे पहले कोई नाउन या कोई एडजेक्टिव मेंशन्ड है। लेकिन अब जब हमारी बारी आती है फ्रेजल प्रेपोजिशंस की, phrasal prepositions are group of words that act as a single preposition. Now this is one of the most important topics, ठीक है। ये अलग से अपने आप में भी एक टॉपिक बन के आ जाता है। जैसे आपने देखा होगा, अगर अपना सीडीएस एग्जाम अपना अभी अब जिन भी बच्चों ने दिया होगा सीडीएस 2 2024, उन्होंने देखा होगा एक कंप्लीशन ऑफ सेंटेंसेस का टॉपिक था, ठीक है। कंप्लीशन ऑफ सेंटेंसेस का टॉपिक में क्या था कि आधा सेंटेंस का पार्ट हमें दिया हुआ था और चार ऑप्शंस में से हमने चूज करना था कि रिमेनिंग अदर हाफ उस सेंटेंस का क्या होने वाला है। तो उसमें आपको कई बार क्या होता है, आपको रिमेनिंग हाफ में ये फ्रेजल प्रेपोजिशंस बहुत काम आती हैं। नाउ इन अदर वर्ड्स या सिंपल भाषा में मैं अगर आपको एक बात समझाऊं, जब भी आपके पास फ्रेजल प्रेपोजिशंस आएंगी, they are always group of words. Group of words का मतलब क्या, जैसे आपने एग्जाम्पल नंबर टू या थ्री याद है? आज की क्लास में हमने एग्जाम्पल एक किया था that the two brothers have fallen out. Yes, और तब मैंने आपको बोला था कि बच्चे फॉलन आउट को अगर अगर मैं दो अलग-अलग पार्ट्स में रीड करूं तो उसका कोई मतलब नहीं है। फॉल का मतलब गिर जाना, आउट का मतलब बाहर जाना, है ना, या कोई चीज अगर बाहर है। लेकिन जब इन दोनों वर्ड्स को मैंने कंबाइन कर दिया तो ये मेरा एक फ्रेजल प्रेपोजिशन बन गया जिसका मतलब ऑल टुगेदर कुछ डिफरेंट निकल के आ रहा है। और उसका मतलब क्या निकल के आ रहा है कि दोनों जो भाई हैं आपस में झगड़ चुके हैं and they are no longer together. So whenever you will get phrasal verbs या फ्रेजल प्रेपोजिशन, अक्सर आपका एक वर्ब होता है and along with that verb you have a preposition. So that means ये दोनों वर्ड्स या ये दोनों वर्ड से या दो या तीन वर्ड्स हैं, ये कंबाइन होकर एक प्रेपोजिशन काउंट होते हैं और फिर उनको जो है हम एक डिफरेंट मीनिंग देते हैं, क्योंकि उसमें जो वर्ब होता है और जो प्रेपोजिशन होते हैं दोनों को अगर हम इंडिविजुअली रीड करें तो वो इंडिविजुअली बहुत डिफरेंट मीनिंग होल्ड करते हैं, लेकिन जब दोनों कंबाइन हो जाते हैं तो ऑटोमेटिकली उनका मीनिंग जो है वो बदल जाता है। जैसे अब आपके यहाँ पर सामने आप देख रहे होगे phrasal prepositions can be of because of, due to, in front of. अब आप इनको अलग-अलग भी देखेंगे ना तो अलग-अलग ये डिफरेंट डिफरेंट मीनिंग्स करेंगे, ठीक है। लेकिन जब आप इनको कंबाइन कर रहे हो तो ये एक सिंगल मीनिंग करेंगे कि भाई मेरे you know on behalf of, मेरे you know level पर या मेरी जगह अगर कोई ले सकता है तो वो ये पर्सन ले सकता है। So basically phrasal prepositions are nothing but a combination of different और मल्टीपल टाइप्स। तो ये फ्रेजल प्रेपोजिशंस आपके इन फॉर्मेट में भी हो सकते हैं जिनको हम लोग कंपाउंड प्रेपोजिशंस कहते हैं, या वो जो है फ्रेजल वर्ब्स के फॉर्म में भी हो सकती हैं, क्योंकि फ्रेजल वर्ब्स में भी एक वर्ब निकल कर आता है और एक प्रेपोजिशन निकल के आती है, ठीक है। तो ये दो जो चीजें हैं वो तुमने अपने दिमाग में रखनी है और ये अपने आप में एक बहुत अच्छा और एक बहुत ही इम्पोर्टेंट जो है कॉन्सेप्ट आपके एग्जाम के लिए बन जाता है, राइट। तो आज के सेशन में हम लोग इतना ही करेंगे, ठीक है, क्योंकि आज का आपका ये फर्स्ट सेशन था जिसमें कि आपको जो ऑब्वियसली मुझे देखना था कि आपके लिए प्रेपोजिशंस का जो ये टॉपिक है कितना नया है, कितना आप उसके बारे में जानते हैं और कितना आप उसको समझ पा रहे हैं। और ये जो different different types of prepositions की जो बेसिक थ्योरी थी, देखो ये बेसिक थी बिल्कुल थ्योरी, मैं नहीं बोलूंगी कि ये बहुत हाई फाई थ्योरी थी, लेकिन अगर तुम्हें ये बेसिक थ्योरी भी नहीं पता तो फिर आगे इस टॉपिक को ले जाने का कोई फायदा नहीं होगा, क्योंकि क्वेश्चंस फिर सीधा ऊपर से निकल के जाएंगे, तब नहीं समझ में आएगा कि क्या यहाँ पर ये क्यों यूज किया गया, क्योंकि हमें यही नहीं पता कि वहां पर एक्शन हो रहा है, रीजन दिखाना है या उसकी प्लेस दिखाना है या उसका टाइम दिखाना है। तो ये सारी बातें जो आज हमने अपनी क्लास में करी वो इसीलिए करी ताकि आप बेसिकली ये समझ पाओ कि प्रेपोजिशंस का एक सेंटेंस में काम होता क्या है और उस काम के हिसाब से आपने कौन सी प्रेपोजिशन पिक करनी है। ये सारी बातें हमने जो है आज की क्लास में डिस्कस करी। आगे आने वाली क्लासेस में obviously we will discuss the different different types of prepositions जो हमें कंफ्यूज करती हैं एग्जाम में। जैसे मैंने आपको एग्जाम्पल दिया था बिटवीन और अमंग का, कि बिटवीन और अमंग में क्या थिन लाइन ऑफ डिफरेंस होता है, या इन और इनटू में क्या थिन लाइन ऑफ डिफरेंस होता है, या ओवर एंड अबव में क्या थिन लाइन ऑफ डिफरेंस होता है। ऐसा एक्सक्लूसिव जो कंटेंट है वो आपको पता है आपको कहाँ जाना है। आप सभी बच्चों को SSBGUIDE की ऐप जो है वो डाउनलोड करनी है, आपने Shershah batch में एनरोल करना है। Shershah batch has been curated exclusively for CDS 1 2025। तो अगर अभी तक आपने अपने जो है Shershah batch में एनरोल नहीं किया है, अभी वो डिस्काउंटेड प्राइस पे है for first 500 students at the price of 4000 rupees. आप फटाफट से जाके उस बैच में एनरोल कर लीजिए, क्योंकि आपकी जो रिमेनिंग क्लासेस हैं या जो आपकी फर्दर क्लासेस होने वाली हैं सभी वो Shershah batch में लगने वाली हैं एंड, uh, उसी में जो है हम और भी अच्छे से बाकी सारे टॉपिक्स को भी करेंगे, राइट। सो मिलते हैं बहुत जल्द आपसे क्लासेस में। तब तक के लिए आई होप आज की इस क्लास को आपने एंजॉय किया होगा। आज की इस क्लास में जो भी चीज़ें पढ़ाई गई हैं वो आपको समझ में आई होंगी और इसी क्लास को अपना बेस बनाकर हम आगे आने वाली क्लासेस में चलने वाले हैं। तो मिलते हैं आपसे बहुत जल्द अपने नेक्स्ट सेशन में। तब तक के लिए आप सभी को जय हिंद।